Renderforest.com.
प्रतीक दिल्ली में जॉइंट फैमिली के साथ रहता था, लेकिन जॉब की वजह से अपनी माँ के साथ दूसरे शहर में शिफ्ट हो जाता है, जहाँ उसकी प्रीति के साथ लव मैरिज हो जाती है, जिस पर बहू को नापसंद करते हुए उसकी माँ पूरा समय प्रीति को परेशान करने के तरीके निकालती रहती है।
प्रीति, कहाँ हो? सुबह का नाश्ता दोपहर में खिलाओगी क्या?
इसमें प्रीति और प्रतीक ऑफ़िस जाने के लिए तैयार हुए कमरे से बाहर आते हैं, जिसे देख सास प्रीति पर भड़कने लगती है।
महारानी, तुम सुबह सुबह तैयार होकर घर का सारा काम छोड़कर कहाँ चल दी?
जी वो ऑफ़िस
हैं? तुम ऑफ़िस जाओगी तो घर में जो सफ़ाई, नाश्ता, खाने का काम है, वो क्या मैं करूँगी?
माँ, मैंने उससे वादा किया था कि वो जॉब कंटिन्यू कर सकती है।
अरे वाह जी वाह, दोनों आपस में सलाह कर फैसले ले लिए। मैं क्या यहाँ बेवकूफ़ बैठी हूँ? मुझसे पूछना किसी ने ज़रूरी नहीं समझा।
मम्मी, आप फ़िक्र ना करें, मैं आज ही रेजिग्नेशन दे दूँगी। प्रीति ऑफ़िस के लिए चली जाती है और अगले दिन से जॉब छोड़ घर के कामों में लग जाती है, लेकिन साथ ही उदास भी रहने लगती है, जिसे देख प्रतीक को अच्छा नहीं लगता।
मुझे पता है तुम्हें अपनी जॉब कितनी पसंद थी। I am sorry Preeti.
अरे कुछ नहीं होता, बस मम्मी खुश रहनी चाहिए। अब प्रीति अपनी सास को खुश करने और उनका दिल जीतने की जी तोड़ कोशिश करती रहती है, पर सास <laughs> कभी उससे सीधे मुँह बात तक नहीं करती। इसी तरह दिन बीतने लगते हैं। एक शाम प्रतीक ऑफ़िस से परेशान घर वापस आता है।
माँ, चाची का फ़ोन आया था, दादी की तबीयत बहुत खराब है, हमें दिल्ली जाना होगा।
पति की बात सुन प्रीति तो पैकिंग शुरू भी कर देती है, पर माँ वहीं बूत बनी खड़ी रह जाती है। लगता है मम्मी अपनी सास से बहुत प्यार करती हैं, तभी उनके बीमार होने की खबर सुन शौक में आ गई।
<laughs> ये प्यार नहीं, परेशानी है। तुम तो ऐसे सोचो कि अब से जब तक दिल्ली में हो, तुम्हारे अच्छे दिन शुरू।
अच्छा, ऐसा क्या है दिल्ली में?
<laughs> वो तुम्हें कुछ ही घंटों में पता चल जाएगा।
सास के रिएक्शन और पति की बात से कंफ्यूज्ड प्रीति दोबारा पैकिंग में लग जाती है, जिसके बाद कुछ घंटों का सफ़र तय कर तीनों दिल्ली पहुँच जाते हैं, जहाँ घर के अंदर पहुँचते ही लोगों की भीड़ देख प्रीति परेशान हो जाती है। हे भगवान, इतनी भीड़! प्रतीक, कहीं तुम्हारी दादी को कुछ हो तो नहीं गया ना?
<laughs> पागल, ये भीड़ नहीं, मेरा परिवार है।
क्या इसे तुम परिवार कहते हो? अरे इसे तो जिला घोषित कर देना चाहिए। तुम्हारा परिवार का तो अपना पर्सनल बिग बॉस बन सकता है। हैरान परेशान प्रीति परिवार वाले सदमे से बाहर निकली भी नहीं होती कि सिर पर पल्ला रखे शांत तरीके से सबके साथ बात करते हुए अपनी सास को देख उसे दूसरा सदमा लग जाता है। हाय राम, ये मम्मी का ऐसा भी कोई रूप है? ये तो मुझे पता ही नहीं था।
ये तुम्हारी SAAS KA SASURAL है।
तभी प्रतीक की बहन बोल पड़ती है, यहाँ आपको ऐसी ऐसी चीजें देखने मिलेंगी जो सपने में भी सोची नहीं होंगी। <laughs> हाँ, ये कुछ दिन तो बहुत इंटरेस्टिंग लग रहे हैं। सब एक साथ दादी के कमरे में जाते हैं, जहां पहुंचते ही उसे दादी की आवाज सुनाई देती है।
क्यों रे, सास से मिलने की फुर्सत मिल गई, दूसरे शहर जाकर छूट क्या मिली, तुम तो भटकता पंछी बन गई। इतने समय में ये तक नहीं पूछा कि जिंदा भी हूँ या मर गई।
प्रीति की सास अपनी सास के पैर छूती है।
अरे कैसी बात कर रही है मम्मी, आपको तो मेरी उम्र भी लग जाए।
अरे बस कर, ये झूठी उम्र देने वाली बातों का दिखावा ना कर। तेरा बस चले ना तो जो मेरी बची कुची जिंदगी है वो भी अभी खत्म कर दे। अरे बहू कहाँ है?
इस पर सास प्रीति को दादी से मिलवाती है। दादी प्रीति को बहुत प्यार देती है।
क्यों बहू, तेरी ये सास परेशान तो नहीं करती ना? अगर करती है तो अभी बता दे, मैं इसकी क्लास लगा दूंगी।
अरे कैसी बात कर रही है माँ जी, भला मैं क्यों किसी को परेशान करूंगी।
प्रीति अपनी सास का ये रूप एंजॉय कर ही रही होती है कि तभी चाची वहां आकर प्रीति को अपने साथ ले जाती है।
सास की क्लास लगते देख जो खुशी मिल रही थी वो तुम्हारे चेहरे से साफ पता चल रही थी, इसीलिए ले आई, क्योंकि अगर उन्हें पता चल जाता तो तुम्हारी खैर नहीं थी।
थैंक यू चाची जी। चाची और प्रीति घर में झूले पर बैठी बात कर ही रही होती है कि उसकी सास भी वहां आ जाती है।
मतलब यहाँ सारा काम मैं करूं
और तुम बैठी हंसी ठिठोली करो।
अरे चलो जाओ खाना बनाओ।
सास प्रीति को डांट कर काम करने भेज देती है, जिसे दादी देख लेती है और एक बार फिर सासू माँ की क्लास लग जाती है, जिसे पूरा परिवार मजे से खड़ा होकर देखने लगता है।
क्यों रे, मैंने तुझे काम बोला और तू उस बच्ची को परेशान कर रही है। सास की कोई इज्जत रह गई है इस घर में या नहीं?
यहाँ खुद की सास होते हुए भी ज़्यादा बड़ी बन रही है।
अब नहीं मम्मी जी, मैं तो बस थोड़ी मदद के लिए बोल रही थी।
सास रसोई में जाकर काम करने लगती है और दादी प्रीति को लेकर वहाँ से चली जाती है। इसी तरह एक हफ़्ता बीत जाता है, जिसमें दादी अपनी बहू को डर, इज़्ज़त और प्यार का फ़र्क समझाती रहती है और प्रीति उसका मज़ा लेती है। वापस जाते हुए दादी प्रीति और उसकी सास दोनों को अपने पास बुलाती है।
मेरी बहू जिद्दी और अड़ियल है, इसलिए उससे हमेशा सही काम करवाने के लिए मुझे सख्ती करनी पड़ती है। लेकिन तुम्हारी बहू अच्छी है, तेरी खुशी के लिए वो अपनी जॉब और सपने भी छोड़कर घर में बैठी है। अपनी बहू के साथ प्यार से रहो। और प्रीति, अगर अभी भी तुम्हारी सास परेशान करे ना, तो फिर तुम्हें पता चल ही गया है कि शिकायत कहाँ करनी है।
जी, अपनी SAAS KA SASURAL में उनकी सासू माँ के पास। <laughs>